मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता मेरे दोस्त, हौसलों से उड़ान होती है। और आज मैं एकदम कंफर्म हूं कि आप अपने हौसले से पूरी तरह लवरेज हैं, क्योंकि आपने अपना आरआरबी आईपीएस क्लरिकल का और IPS RRB पीओ का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है और आप पूरी तरह से लगे हुए हैं उसको पार करने में, यानी कि पीटी पास करके मेंस की तैयारी करने में और पूरी तरह से क्वालिफाई करके ज्वाइन करने में। आइए दोस्तों, आज बात करते हैं कि हम जब एग्जाम देते हैं तो क्या-क्या गलती हमको नहीं करना है और मन में अनेक तरह के सवाल आते हैं, उसके जवाब क्या होंगे। आपके कुछ सवालों का जवाब देने के लिए आज मैं आपके सामने उपस्थित हूं। आइए हम धीरे-धीरे बात करते हैं। पीओ का एग्जाम आपका पीटी का है एक और सात अगस्त को और क्लरिकल का आठ और चौदह अगस्त को। इसके लिए अभी आप देखेंगे अगर तो क्लरिकल के एग्जाम के लिए आपके पास बचा हुआ है पंद्रह दिनों का समय और एक तारीख में तो सिर्फ एक ही हफ्ता बाकी है। किसी का अगर सात को होगा तो उनके लिए भी चलिए हो गया पंद्रह दिनों का समय। तो इस पंद्रह दिनों में हम क्या गलती करते हैं उसको ना करें, इस पर हम ध्यान देते हैं। और मज़ेदार बात आपके लिए ये है कि आपने एसबीआई क्लरिकल की तैयारी बहुत अच्छे ढंग से की है। उसके लिए हमारे एनएससी के ऐप में आपने जीके पढ़ा, इंग्लिश पढ़ा, मैथ्स पढ़ा, Reasoning पढ़ा और इसके साथ साथ पीटी के लिए क्रैश कोर्स दिया हुआ था और अब आपके लिए मेंस का भी क्रैश कोर्स दे दिया गया है। पीटी का जो क्रैश कोर्स है दोस्तों, वो आपको काम करेगा आरआरबी पीओ और आरआरबी क्लरिकल वाला एग्जाम में। उसको आप बार बार ध्यान से देखें, उसका एक नोट्स बना लें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। अब अगर हम बात करते हैं आरआरबी पीओ या क्लरिकल की, तो इसमें क्वेश्चन होता है कितना, फोर्टी क्वेश्चन होगा हमारा। फोर्टी क्वेश्चन है मैथ्स का और फोर्टी क्वेश्चन है Reasoning का। और इसके लिए कंबाइंड टाइम दिया हुआ है कितना, फोर्टी फाइव मिनट। अब अगर हम इसको डिस्ट्रीब्यूट करें अलग-अलग तो इसके लिए है आपके लिए साढ़े बाईस मिनट टाइम और इसके लिए भी कितना टाइम दिया गया है, साढ़े बाईस मिनट। तो यहाँ पर कुछ बच्चों का जिनका मैथ्स स्ट्रांग है वो सोचते हैं कि हम मैथ्स से स्टार्ट करें। अगर पीओ की बात करें तो पीओ में आपका पांच क्वेश्चन करीब Bodmas से होगा, पांच क्वेश्चन मान लीजिए क्वाड्रेटिक से होगा, दो क्वेश्चन आपका रहेगा डेटा का जो कि लिटिल बिट डिफिकल्ट होगा चूंकि ये पीओ का एग्जाम है। पंद्रह क्वेश्चन अर्थमेटिक का होगा, सीरीज का होगा पांच क्वेश्चन, लिटिल बिट मॉडरेट नहीं डिफिकल्ट लेवल का हम ये मान के चलते हैं। तो अगर किसी का मैथ्स स्ट्रांग है तो मैथ्स से स्टार्ट करता है, लेकिन हमने देखा है NSC के सारे बच्चे ये 40 क्वेश्चन Reasoning का मुश्किल से 17-18 मिनट में कर देते हैं। तो आप जिनका Reasoning स्ट्रांग है वो यहां से स्टार्ट कर सकते हैं। पजल में अगर आप फंस रहे हैं, थोड़ा बड़ा पजल है तो छोड़ भी सकते हैं उसको, और उसके बाद आप मैथ्स में जा रहे हैं। मैथ्स में जाकर क्वाड्रेटिक खोज कर बनाएंगे, Bodmas खोज कर बनाएंगे, सीरीज खोज के बनाएंगे, डेटा बनाएंगे। उसके बाद यदि आपको मौका मिलेगा तो आप वहां पर अर्थमेटिक टच करेंगे। ये पीओ की बात हो गई, मगर मैं आज आपसे बात कर रहा हूं स्पेशली क्लरिकल का। आपको याद है पिछले साल 55 और 60 में पीओ का सिलेक्शन हुआ था, लेकिन क्लरिकल वाले में 75 एबव स्कोर गया था। उस 75 के लिए आपको क्या करना है, घबराना नहीं है, पूरा एंजॉय करना है, क्योंकि क्वेश्चन बच्चों वाला आने वाला है। जब भी कोई 80 आउट ऑफ 80 टच करता है, 79 टच करता है, 78 टच करता है, that means question is quite easy. Otherwise it is not possible for anyone to solve within 45 minute 80 question. जब बच्चे सोल्व कर रहे हैं इसका मतलब है कि आपकी जीत की तैयारी पूरी हो चुकी है, आप पूरी तरह से एकदम तैयार हैं सारा क्वेश्चन बनाने के लिए, और वो सारा क्वेश्चन आपको घर से ही याद है। अगर एग्जाम में जाकर हम रिसर्च करेंगे ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, तो नहीं हो पाएगा। इसलिए मैं एक बार फिर आपसे अपील करता हूं कि NSC के ऐप के थ्रू आप हमारे कोर्स को परचेज करें, जिसमें पीटी के लिए कैसे तैयारी करिए दिया हुआ है और सारा सिलेबस मैथ्स का और Reasoning का उसमें दिया हुआ है। उसका दिया बार बार देखते हैं तो मैं आपको ये बता सकता हूं कि 100% आप क्वालिफाई कर रहे हैं पीटी के एग्जाम में। और फिर यदि मेंस का आप क्रैश कोर्स अगर देखते हैं तो मेंस में भी आप आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं। हमारा क्लास सुबह 6 बजे से करंट का क्लास स्टार्ट हो जाता है, 7:30 बजे इंग्लिश क्लास स्टार्ट होता है, 8 बजे मैथ्स Reasoning का, और उधर 3:30 बजे फिर करंट का और ट्रेडिशनल स्टैटिक जीके का, और शाम को 8 बजे से क्लास होता है आपका ट्रेडिशनल जीके का। ये पूरा दिन भर यदि आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं हमारे ऐप के थ्रू, आपको NSC मैगजीन मिल रही है, आपको डेली जीके मिल रहा है, और जितना चीज़ पढ़ाया जा रहा है उसका भी आपको पीडीएफ मिल रहा है। ये सारी बातें आपको इसलिए दी जा रही है ताकि आप ऐसी कोई गलती ना करें जो आपको क्वालिफाई करने से रोक दे। ये एग्जाम हो रहा है उसके लिए जिसने पूरी तैयारी घर में कर ली है। जैसे आज से ओलंपिक स्टार्ट हुआ, अगर कोई जाकर सोचेगा कि ओलंपिक में जाकर सोचेंगे कैसे जंप करना, उसको ओलंपिक में नहीं भेजा जाएगा। पहले ओलंपिक का एक क्राइटेरिया है, उसको जो तय करेगा वही जाएगा। और हमारे सारे प्लेयर्स मेडल जीत के लाएं, इसके लिए मैं एक बार उनके नाम पर वाव करता हूं। तो सारे प्लेयर जिस तरह ओलंपिक में मेडल जीत के आएंगे, आपको भी मेडल जीतना है आरआरबी पीओ और क्लरिकल में। और उसके लिए यदि आपके मन में कोई सवाल आ रहा है तो आप मैसेज हमें कर सकते हैं, हमारे ऐप पर, हमारे Whatsapp नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और हमसे आप बात भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर नंबर भी आपके लिए डिस्प्ले हो रहा है, इस नंबर पे आप फ़ोन भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये देखिए, हमको आप यूट्यूब में फॉलो कर सकते। बहुत पढ़ने के बाद जब कुछ डिप्रेशन लगता है या लगता है कि अब क्या करें, तो कुछ कहानी आप सुन सकते हैं मोटिवेशनल। आप क्लास करते हैं NSC ऑनलाइन में, Instagram पे आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, फेसबुक पर, टेलीग्राम पर, और इस नंबर पे कॉल करके अपनी सारी दुविधाओं को दूर कर सकते हैं। बच्चों, आपके लिए wish you all the best. घबराना नहीं है, एग्जाम काफ़ी ईजी होने वाला है। और क्लरिकल में अंतर क्या रहेगा मैथ्स में, तो क्लरिकल में 10 नंबर का Bodmas एक्स्ट्रा हो जाएगा, सिंप्लीफिकेशन एक्स्ट्रा हो जाएगा और वो काफ़ी ईजी रहेगा। अगर आप आरआरबी क्लर्कल की अगर मैं बात करूं तो स्टार्ट कीजिए Bodmas से, सीरीज से, क्वाड्रेटिक से, Reasoning में इनइक्वालिटी से, सिलोगिज्म से, और उसके बाद डेटा से, छोटा छोटा पजल से, कोडिंग डिकोडिंग से, और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। Wish you all the best, wish you all the best. Thank you, thank you very much.